हलो दोस्तों आज हम फिर से आए हूँ एक solar plate install करने के लिए तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं यह solar plate install किया जा रहा है और इसके साथ में इसका controller है तो आज control के बारे में थोड़ा सा जादा बात करेंगे तो यहाँ पे है solar pump rms controller जो कि कुछ इस तरह से दिखता है पर एक switch button होता है जो कि voltage rpm ampere watt और voltage देखने के लिए होता है बाकी indicator आपको मिलेगा और बीच में पैनल मिलेगा देखने के लिए और enter का और set करने के लिए button दरता है उसके बाद यहाँ पे देखिएगा नीचे में इसका connection point यहाँ पे टर्मिनल दिया हुआ है जहाँ पे red और black जो है वो solar plate के साथ connect होता है जिसमें positive में red और black में negative terminal connect होता है जो कि मैं आगे आपको दिखाऊंगा और उसके बाद देखिए है यह आपके पास अगर कोई sensor है tank float sensor है तो उसके लिए यहाँ पे terminal दिया हुआता है और common terminal रहता है उसके बाद earthing के लिए green वाला terminal है जहाँ पे earth के साथ आप इसे connect कर सकते हैं तो इस तरह से connection यहाँ पे देखने को मिल जाता है और इसके साथ में देखिए इसका switch लगा हु और direct motor को on off कर सकते हैं उसके सीधा यहाँ पर दिया हुआ रहता है और इसमें एक सामने में देखिए यहाँ पे इस तरह से कुछ किट्स लगे हुए रहते है जहाँ पर पुरा circuit यहाँ पर रहता है और उसके साथ में circuit में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे एक sóकेट दे 0.7 kW का और इसके साथ जो केबल यूज किया गया है 2.5 sq mm का है जो की 3-phase का होता है यहां पर समरसेबल केबल और यहां पर जो मोटर है वो समरसेबल DC मोटर है जो कुछी इस तरह से यहां पर उसका data mention है और यह जो केबल है यह हमारा जो कंट्रोलर होता है उसमें लगता है ज इसके उपर हमारा जो 3 solar plate है उसे one by one करके यहां पर install कर दिया जाएगा तो चली इसको connection कैसे किया जाता है वह बताएंगे यहां पर देखें drill machine को हम solar plate के माधियम से ही connect करके यहां पर चला रहे है मतलब यहां पर light से connect नहीं है यह जो हमारा drill है यह solar से ही connect है तो देखें solar को क इस तरह से connect किया जा रहा है इसके लिए क्या क्या गया है कि पहला plate जो है उसका positive terminal को खाली छोड़ दिया गया और उसके negative terminal को second वाले plate के positive terminal से और second वाले plate के negative terminal को third वाले positive terminal से plate से जोड़ा गया है इस तरह से हमें last में negative terminal और first में positive terminal मिल गया और positive terminal से फिर जो हमारा drill machine है उसका जो दोनों टर्मिनल होते हैं, जो तार हमें connect करना है, phase और neutral बोल सकते हैं, वह ला हिससा हम इसमें connect कर दिये हैं, जो कि positive और negative terminal से यहां पे connect हो जाता है, और हमारा drill machine यहां पे चलता है, हालांकि थोड़ा कम speed में चलता है, क्योंकि फिलहाल धूप यहां पे कम है, तो इसलिए ह हमारा drill machine है, वो थोड़ा कम ही speed में यहां पे चल रहा है, तो देखें, यहां पे इसका connector है, जो कि MC4 connector होता है, और यहां पे देखें, इसमें दो side में clip आपको दिख रहोंगे, उसी को press करने पे यह खुल जाता है, और यहां से लग जाता है, जो कि काफी अच्छी तरीके से करनेक्शन हो जाता है, तो इस तरह का MC4 connector होता है, और यह जो इसका wire है, केबल है, उसे DC केबल कहते हैं, और देखें, यहां पे positive और negative का आपको sign यहां पे देखने को मिल जाता है, जिससे हमें पता चल जाता है, positive और negative terminal कौन सा है, और अगर इसे हम खोलते हैं, तो इसके box मे देखे कुछ इस तरह से इसका connection है और तीन डाइवोड यहां पर आपको लगे हुए दिखाई दे रहे होंगे तो इस तरह से इसका अंदर में इस तरह से connection किया हुआ रहता है उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि इसका जो channel है इसे कैसे fitting किया जाता है तो इसके लिए देखे इस तरह का कुछ nut volt होता है यह हमारा anchor जो होता है फास्टनर कहते हैं pin tap का होता है और उसके बाद यह 4 इंच का nut volt यहां पर use होता है और 7 में 2 इंच का जो nut volt होता है वो भी channel को fitting करने के लिए यूज होता है तो देखिए फास्टनर को कुछ इस तरह से यहां पर लगा दिया जाता है और फिर चैनल के उपर हमारा solar plate को install कर दिया जाता है तो दोस्तों इस solar plate के उपर मैंने काफी detail में एक video बनाया है किसी किस तरह से लगाया जाता है connection किया जाता है तो चैनल में उसे जाके देख सकते हैं